काम्याब है पर दा नुक्सान बढ़ा है नुक्सान है कि जिड़े अपने करेरा आराम ना बेटे जाखते हैं थे नहीं आदे थे आंदे पस तक्के का होगे रेल भी तक्के का होगे थे होंगे ठीक है पिछली लेक्षिर देखे थे पैंती बंदें सी ऑनलाइन एक सो पैंती तुसी इमेद कीती है नहीं इनिमिटेशन नहीं के रहे है फोर की तब इबनों काहड़ नहीं आया फटर पेजिया तो अच्छी कहला है ते साड़े मित्र कुल्वीर गोजरा ने एक साड़ा गंटी करता है कि जथा नहीं नहाला जना है तो फिकर नहीं एगा है जड़ा फि पाइवीर सिंग यादर स्थापत किता है गया पहला नाम सी पाइवीर सिंग साहत सदन पर साहत नहीं सुनदा सदन कोशिश करके सी साहत दी अगे किता साहत सबैचार कल्चर एंड लिट्रेचर तो बड़ा साय योग दिता तुसी लोगा ने आसे वड़े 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 फ़कशन कीते गुरु नारक साथ पाच्सों पंजामा साल गुरुगा कित्वीर साहत स्थापने देवस गुरु गदी देवस बड़े बड़े काम याव तह आखरी बड़ा फंक्शन चला सी गा गुरु नानक साथ दे आब बारां प्रदान डॉक्टर मुनमोन से नहीं कि पर कौन गल करेगा पाई सती दास पाई मति दास पाई द्याल दास जैना पता सी कि गुरू सापने जानदा किन्या रिस्क है पाई सती दास पाई दास पाई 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 तर्म से ना राग दास ओना दे जेरे वंजेश ने लाइन चो ओसलन पाई चान जी सिंग आयान साधी बेंटी दे सान वी सामर लोड़ ने कारे जान हैं मूजेउन बना कर रिक है अच ची अन्यूसत कार कर दें आज दे वक्ता हैं परसर ईश बिडियाल गॉड ते पर दानगी का रहे हैं परसर पर गौवान जोश मैं अंदर पर गवान जोशी पुछा कि तोड़ी किताबाना नाम करना जी यह तो फजूल का ला ला ना यह रमी जूल लिस्ट वक्र जाया करोगे सेम इस आई तिंग पर सिश्ट जाल गॉड बहुत सारी किताबां लिखियें बड़ी हैं मार्केदी किताबां लिखियें दोना ने यूनिविस्ट प्रफेसर हैं इतियास दे पर बहुता प्यार हैं उन्हों पंजाबी साइट सेबह चाहर नाला है आज सामी खुशी है कि दोनों जोने सार्टन पुराने जुड़े हो एं एक गल में करना चाह मांगा शायद बहुत नों पता नहीं होएगा एक मुश्किल वक्त आया साथ दिन ते चंगरा हो गया जो सिक्स अंसा जाम दोर दो नहीं ठीक है ते मामला किचैरी इस पहुच ग पर गवान जोश प्रोफेसर भी उन्हां जो एक सी के एक दिन को ऐसा अजीब जी गल होई कि दो बंदे न्यूट्रिल होगे सची गल करने तो पहला आके उन्हें बापजी कमरे चाहर रास की ती फिर वेरिविक्रेशन क्योंकि पहले मेंबर जोने पहले पर दानला कुक भी देना और मेंबर चाह कोन बढ़ाएगा असना ने लिकाला ना ड्रैवर भी चाहिए थे कि मैंने लह के अंदा है जो तो न्यूट्रिल होगे ना फिर पकवान जो दो करना कि जी लेट आस डिसाइड बाई मिजॉर्टी हो दो सी पकवान एक सी का पकवान है ना जो दिमारा ह करके ठीक लिस्ट बनाई ते डॉक्टर मनमोन से जाके बेंती किती कि दुस्ये दा समालो उस तो बाद काभी गुरुती करपा रही है बड़े बड़े काम हो रहे हैं सो इस करके वहान जो जो दितना बात कर दे हैं कि मुश्किल लगया है नहीं सानों बचाया मेरे गुर पा पंजाबी इससे वाइशन से डॉक्टर मीक सिंग्सान जेने मैं सुने पतान ठीक है के गलता है उन्हें पता लगे बर्णाले एक बड़ा स्याना बंदा है वाइशन आपनी गड़ी जारे सी बढ़े रस्तेज बर्णाले रुक रहे ते वाई थे एक शुर दाल गौर रंद आगे प्याद प्याती होना ने शिक्रम भी बड़ानी तो होगी इन्हें कहते हैं विसरा बंद तू मेरा जाएंगा के थे बर्णाले नहीं रहेंगा च्वाइस दो है तेरे को वापसी दे पंजाबी से वाइशन स्वेरे जागा लगा दांगा यह चन्री गड़ जाना थे पत्नी शेशी जोशी बहुत मारके दागम किता इस द्याल चन्री कर गड़े जिते इनुने मारकेटिंग नहीं कर सकी तो सी दो कम नहीं कठे कर सके यहां ते किताबा लिखो गए यहां जाके दर्वारी आजर होगी ठीक हैं एक दर्वार दी जाना किताबा लिखा गए ते जो किताबा लिक्राए हारे प्रोफेसर ने पुषयरन ने जिदन डितने चेही ढीठी किताबा ते अमरीक से ने देखें दो किताबा डॉक्टर ihmें जड़ा रहें और सेन यह बड़ी कदर क potion हैं, तो अमीज ने सारी उने दोस्ति ऐक दिन उमीजन को लिखें अमीज इते द कि मेरिट असर्ड करनी बंदी है सानों खुशी है कि जड़े दो लीडिंग इंटेलेक्चिल जान पंजाब दे वह सब्सक्राइब जुड़े हैं तो पहला हम बेंटी करांगा पाई चर्ण जी सिंग कि सानों दर्शन दें आप पंच सत में दर्शन दें निकला तो नों दोब आप जी दास जी परिवार चों पाई मती दास जी तो बाद नौमी पीडि और बाभा परागा जी तो बाद तेर्मी पीडिच है दास आज बहुत तनवाद है अदा करना चाहेगा पाई वीर सिंग जो साहिट सदन दे मोहिंदर सिंग जी और इन corporate ये सारी टीम और आप सभ बिदवाना दा बहुत बहुत तन्वाद और दास एक खासका तन्वाद अदा करना चाहेगा पारत सरकार दे नेशनल म्यूजियम दे डिरेक्टर एस पी सिंग जी जिना दे सहयोग देनाल दास आजए थे आप तक पोचे आए तो दास आजए आजए आप जीनों थोड़ा जा समा है दास दे कोल पाइमती दास जी ते परिवार दा जो इतिहास है जो आप जीनों दसना चाहेगा ते मैं समझा आप सब विदवान जन हो ते साथी होई कहना जी आप जीनों ये संगत कहलो ते दास दसना चाहेगा कि जड़ है पाही मती दास जी दा जड़ा परिवार सी जिस तरह अब दी सिक्षत जाज ही अगर अगर अपा गाल करीए अस तो सब्थ क्वर्णी वेचे अभट परिवार जड़ा हुई है जड़ा पाही मनी सेंगी दा잖아 बंड-бंड कटे ग़े सी इस परिवार दे अठाई तो वद सिख गुरू कर दी सेवच रहने जिस्ते विचों नौ तो दस शहीद ने नौ कनफर्म ने दसमी शहाद़ दे उते सर चल रही है दास इजिते बुग लिख चुके है छेती ही पब्लिश होएगी दास दसना चाहेगा कि एपरिवार गुरू नानक साहब दे वेले तो ही गुरू करना जुड़े हो ऐसी इस परिवार दे वडेरे पाई गौतम दास होएने जिना दा राज सिगा पेरा राज थर्ताल चक जड़ा वर्तमान दे वेच पश्चिमी पंजाब दा करयाला चकवाल दा आऑा सी जिला चेलम दे एपरिवार सी के इस परिवार दे शिखिदा दे जब्लम जिला चेलम के लिख पाई गौतम दास दो कुरू नानक देव जी ने परञार दी एक मनजी थापी सी और पोथो हार दे आपके देवेश सिखी पर जाद थापी सी अग्गे ना दे पुत्तर हुंदे ने पाई परागा जी पाई पैडा जी ते बीबी सरस होती जी दास जारा डिटेल समय नहीं है तो शौर्ट वेशी आप जी आप जी दास देए पाई पराग नहीं लगे सी और उस दे बाद इना दी शहादत हो गई सी इना दे बारे गुरू हर्गोबेंसा हमारा आज ने बचन कीते सी जैत सो परागा तीर पैड़ा जंग आयो है इना दी पैन बीबी सरस्वती पंड़त किरपा राम दत जो कश्मीर तो आयसी गुरू ते एक बाहद हीरा नंदी दे पुत्तर सन पाई मती दास पाई सती दास पाई जती दास पाई सक्षी दास इस समय जड़े तिन हीरा नंदी दे जड़े प्रा सन ओ गुरू हर राय सहब गुरू हर कृशन सहब और गुरू तेग बाहदर सहब तिन पाश्यायां दे दिवान रहे ते जिस व सेवा कर देनी थे मेरा सरीर नो भडी न वड़ेरा हो गया है थे आप जी ढगे रекстblack है कि इन नो अगे दे सवा दितीजाए ता फिर गूट ऑक साफ जी महराराज ने पाई मती दाफ जी मोड़री संuga मेड़ ग्राण और ऍारी सफ़ ती जांतरude ते गुरू साब की बोल देने, उस संगत नो दस दे सी, संगत की पुछ दी है, गुरू साब नो दस दे सी, पाई सती दास ओ महान विद्वान सान जिना दे करके हिंदी पाशा, जिन्हों अज राश्टर पाशा कहने हैं, ओ आई, क्योंकि जिस वक्त गुरू तेग भाहदर सा की दा समा जिनिते सी, इस संसकरत फार्सी ब्रज पाशा हैं गडरी पाशा दा प्रियोग हुदा सी, ते पाई सती दास ओ वो गुषवान सान जिन्हां फार्सी संसकरत नो और इनना पाशा वान दाशा सरली करन किता जिस दे वच बाद देवेजे हिंदी दा प्रशकत उना महांतम बिद्वाना तो थी जिना दे करके हंदी पाशाय थे आई, तो इस तो बाद फिर जिसा वगधिर गुडू गोबें ग्यारा न behave खुडशनい मोबर बीस है और छु के प्यारे सिखभाड़े सिख्षां कि इना नू खाजर करो ते फिर पाई दरगाह माल जी ने अपने पुतर पाई साहभ चांद और तरम चांद जी नू कल्या जी पाई साहभ चांद दिवान सान और पाई तरम चांद खजांची सान गुरू गोबिन संग माराज साड़े को जो इत्यासिक दस्तावेच जो पीडी फैमिली ट्री बनसावली नामा कुर्सी नामा कह सकने हैं ते इस दे वेचे जड़ा साड़ी पीडी दा जड़ा जड़ा जिकर है वो पाई दरगाह मल जी तो है यह ओ इत्यासिक दस्तावेच है जिस दे वेचे इस परिवार दे दवारा इस परिवार दा इत्यास दस्या ग जड़ी इतारा सो पिचातर तक दी पीडी दा जिकर है ते जेस वक्त सन सतारा सो दे वेच्छ एक जंग हुंदी है किला निर्मोह गड़ अननपुर साहब उस दे वेच्छ पाई दरगामाल दे पुत्तर पाई साहब सिंग शहीदी पाजा देने और इना दी शहादत तो बाद सन सतारा सो दे वेच्छ एना दे प्रा अननपुर साहब दी जंग दे वेच्छ शहादत पाजा दे ने उस वक्त गुरू गोबिन सिंग महराजी ने इस परवार नो एक हुकम नामा लिखिया थी और बचण आज भी परवार को मुजूद ने एह हुकम नामा साहब है जिस द से उपर खुशी होई जो कोई सिख पूद गुर्बखत सिंग ब्रह्मन नो देख सो गुरू के लंगर पावेगा सर्बत संगत उपर मेरा हुकम है तर्म चैंद दे पुत्त पोत्रे दी टहल करनी संगत की गुरू बोढ़ी करेगा संगत निहाल होगी संगत उपर मेरी खु कम Nicha साबये मेरा सब्सक्राइब बोड़ा स्क्राइब हों आड इस परसूपे चौथा हुकम नमा है और इस तो बहुतिक चोथा हुकम-नमे ने पन्जाब नेूपैतरम सिंग्ग दी शहादत थो बाद ऐना दे पुत्टर्गर बगखत संग लिखारी दी से ते olvid गुरू को उन्दे ने जिस वक्त गुरु गोबिन सिंग महराज योती जो समादे ने उस वक्त केसर सिंग चिपबर दी उमर तकरीबन साथ साल है आप जी रहे थे मैं देखिया जी बहुत एक अच्छा लगा खुशी होई केसर सिंग चिपबर दा जड़ा बंसावली नामा लिखिया है पाइवीर सिंग सेवा सदन दे विच बड़ा महफूस रख्या है आप बहुत बदाई दे पातर हो जी जो एस अनमोल करती नो आप जी ने थे समालिया होया है इस तो बाद फिर केसर सिंग चिपबर दो बाद होना दे पुतर सेवा सिंग हुकम नामी हुए ये समा आगया ज जारी होंदे ने तेना नो जगीना लगाईया जांदी आने ते ए परिवार कराला तो उटके पकिस्तान दे जिला गुजराच चाह जाएंदा है एह हुकम नामा साब ने जड़े एकालतक साब तो जारी होए इस तो बाद दूसरा हुकम नामा अकालतक साब तो जारी होंदा है इस तो बाद फिर तीसरा हुकम नामा फिर जारी होंदा है बाब बेदी बेर तो ए ते आसिक डॉकुमेंट्स दास दे परवार को अठ खुम नामे है अज भी मौजूद ने इस तो बाद जी एना दे सेवा सिंग हुकम नामी है तो बाद उना दे पुतर पाई महताब सेंग अग्रेज राज, ते एनाधे लिखी होई पुस्तक अंग्रेज अपने नाल लाग़ के इसी जड़े अज़ भी लंदन देवेचे यूके दे लंदन देवेचे इनडिया आर्ट ओफिस देवेचे इनाधी हस लिख एक सु बैसी पने पुस्तक पई है जिसदा नाम है रोशन पंजाब किस्सा इस तो बाद एक साड़े कोल एतिहासिक डॉक्यूमेंट से कोड़ी का पी एक सूएक साल पहला परिवार देवेश एक विवाद होया सी परिवार देवार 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 देव प्रजेक्ट शुरू किता सी औरल इस्टी से जबानी जड़िये किना का जाना है ना कौल सानों ने मैंनों खुद नहीं सी पता आगा ठीक है तो असी चाहिए कि करिए कोशिश करिए के पाइसा पर कि जड़े इतियासक परवार ने अनुन लब के दुबारा रिकॉर्डिन करक कि दुबारा नहीं लेक्षिद दुबारा राम नकराम दे द दर्शन कितन दोड़े लेक्षर ने कराया तो वन्में बें तिक रहाँ पर दानशावन कंधि करांगा जमेचांड ट्रवां इंट्रीवेंच्ण कर सकते ने बोल सकते ने चांड टरआ जमे निवाइट कर से nे हुआ ठानु सारे अनु जी आया है और एक खड़ देह सेंगे लिओ कर देखें फूर दो मिक जह कुणा प्राइब कर दो में में मुदा अजू प्राइब तरह निया है, अज है अजिए नुदू है इसमाइब युद्राम। जो कुछ तुसी जान दे हो जोनों तुसी आए हो इस सुनाई नहीं दे रहा है ठीक है जो कुछ ऐसी है थे सिखके आए हैं और ए लेक्चर सुनके बाद सिखके जावांगे सानु जरूर महसूस वाएगा किसी कुछ ना कुछ आज यादा सिखके आप जिना सानु पहला पता से ओदे नो सानु यादा पता है और एदा कारण एए है कि आज जिसी के ऐसे स्कॉलर नो सुन जाने है जिने अपना पूरा जीवन ही पंजाबी सब्याचार नो समझन समझाओन ते ओदे बादे खोजकरन ते लाया है और खास ता उरते बाबा फरीद जिड़ा उना दा मान चेता सुन दे इन फैक्ट एक जिड़ा थेला होना ने मैंनू पेट कीता है एव पंजाब दे सब्याचार एक लिखतांदा परया हुए है इनू मैं खोला ना नहीं क्योंके इनू मैं खोल लिया ते फराइदा लेक्चर ने हो सकेगा एक थेला बांदी रवे एए थेले विच इना निया क कोई जीम दियां फैरां थले मरें उपर हुए पर एए सारे दे पिछे एक के होजा इंसान है वोदी के होजी बानी है ए पूरे द पूरा गौड साव ने अपना जीवने से लगाया और मैंना नू इंटोड्यूस भी नहीं करा वांगा इस तरह का काउन है के एक बड़ी मार गाल होएगी पर मेरे लिए दसन वासते पंजाब दे रीडर्स नू के इश्वर द्याल गौड काउन हाने दाट जन्स ए गाले दसन आणी किस नूए करना दिली दे वेच के महिंदर सिंग काउन है ए बिलकुल एक बहुत गलत गल है अच्छा जी इश्वर द्याल गौड द जड़ी लिखन दिया विदिया चली जहांता है असी पंजाब दया पुलिटिकल हिस्ट्री लिखी है इवन्ट सोन्या एक राजी तो बाद दूसरा आया उस तो बाद की लड़ाई हुई हो लड़ाई च कोण आये लड़ाई या बार इतिहास है वो क्या जन्दा के ना थी एंटिटी है उत लड़ाई या रहा है यहां था पंजाबी बार लाना लड़ेने जदो बार लाना नी लड़े तो फिर आप सुच लड़ेने ते लड़ाई जड़ा है एक एक सदा मुख तुरा रहा है पर गौड साव ने इस गल नो क्वेश्चन कीता है उनने क्या रिलिजिस हिस्ट्री तार्मक थ्यास लिखिया गया है जिस तरह पाइवीर सिंग ने लिखिया दिशमेच चमतकार कलंगी तर चमतकार पर पंजाब दे modern point of view तो सब्याचार की हिस्ट्री लिखन दा जड़ी पिरत है और गौड साव ने पाई है और मैं न तो ये गल बड़ी त्याहनल सिखी है और अपने टांगनार उस गल नो इस्तेमाल करन दी भी गोशिश कीती है आज दे लेक्चर वेचे ये गल तो अनो सपश्ट होएगी किस तरह political history, religious history और cultural history ए तिन तरा दिया हिस्ट्रियां वचके में केंगे हों दी है मेरे एक दोस्त ने उन्हादा नामर दी चंदन उन्हादी कर्टा दी लाइन है बड़ासा टूंड़ा फिर्दा किसे नो दुख दसना सी जद कोई नहीं मिलेया तेरा ख्याल क्यों आया पंजाब दे लोक वी जद उनाने किसे नो दुख दसना सी तो ऊटूनिदे फिर नहीं दो हसने अदे खियाल हूंदा एक बबाबा फ्रीद एक बबा नानक इस दो हसने जेड़ियों के पंजाव दे लोकान दा दुकष सिर्फ सुननदे काविल इनै नहीं वह उन्ड भी सकती नहीं का lei कि दुख दसना अनों फाइदा ज्या थोड़ा दुख दसना फाइदा नहीं तो दुख दी भी बेजटी करनु वाली गतला है ये दो है बड़ा सांट उन्न ईदा फिर दा कि दसना कि से नों दुख दसना सी जड़ कोई नहीं मिली आता तेरा ख्याल क्यों आया और सानू भी एस गल्दे वेच के जदों बाबा फरीद बारे कोई ने लेक्चर देता सी मी टूड़ दे फर्दे सी कीनू मिलिये पर सानू एक दम एक गल्दा ख्याल आया कि एक ऐसी हस्ती एक गौर्ड साव ने जड़ी के फरीद जैसी हस्ती नाली जस्टिस कर सक दिया क्योंके गौर्ड ने अपना पूरा जीवन उना नू स्टडी करनों ते लाया हुए है गौर्ड साव दी कमाल दी है historical methodology ओ यह है कि he is able to combine macro history with micro history macro history है कि जड़ी तो अनू पूरा जे मैं दसां के तो अनू पूरा वड़ा को शर्वे करे और macro history ओ यह जी में कुड़ी यह पेंड़िच बैठके पहला जवाने चे बाग कर दिया हुए है सीना को एकि सम्दी macro history है और गौर्ड सामने यह दो में method पंजावदी macro history और micro history और macro planning और micro planning नू बड़े ही नीज नार और क्रोज लीवे क्या हुए है मैं होल लम्या गलना ना करता हुए है उननों इबेंटी करता है कि ओपाई सहभ शेख वरीद बारे अजसानों enlighten करनों उनना गलना दे जिनना गलना दोनोंने बेड़े देर नार और बड़े मेहनत नार खोज गी ती है I.S. God वाज़ सदकार योग प्रफिसर मिंदर सिंग प्रफिसर पगवान जोश जी, हाजरीन, विद्यार्थियों, विद्वान, दोस्तों, मैंनु बड़ा फकर महसूस हो रहा है कि मैं तोड़े सब दी हाजरी दे विच बाबा फृरीद वारे जो मेरे विचारने, उननों मैं सांज कर रहे हैं बाबा फरीद सुफी चिश्टी सिल्सले देनाल तालुक रख दे सी इस सिल्सले नू सतकार देन वाले आंदा एक बहुत वड़ा हिसा जिसनू आज दी पाशाच हिंदू कैने आँ ओ हर रोज अजमेर विच अजमेर श्रीफ विखे बाबा फरीद दे मुर्शद दर्गादी जियारत करदा है एक वड़ा हिसा मुस्लमाना दावी है जो हर रोज बाबा फरीद दी दर्गादी पाक पतन विखे जियारत करदा है एक वड़ा बहुत वड़ा हिसा सिखान दावी है जो हर रोज श्रीगरुगरन साप्च दर्ज बाबा फरीद दी बानी दा स अम्रिस सर फरीद कोट ते हांसी दे तिन मुकद्द शेर दे विच बाबा इज दिबानी गुंज दी है ते बगैर किसे वितकरेतों लुकाई ओ इतिने स्थाना दी जारत भी कर दी है मेरे केंदा मतले है कि बाबा फरीद दा जड़ा स्पेस है उस साइबर स्पेस है उस सब सिशलोजिकल रिलीजियस थियॉलिजिकल बाउंडरी इस तो पार है उस एक विशाल विस्ट उना दा स्पेस है केंदा पावे है कि असी बाबा फरीद जी नो वेख दे के में आँ असी उना दा तसवर के में कर दे आँ ते के हो जही बौदक पर किरिया रहीं इंटलेक्ट रहीं उना दा नेरेटिव ते उना दी डिसकोर्स के में सिर्ज दे आँ इस करके बाबा फरीद उस किसम दा मुसल्मान सूफी नहीं जिस किसम दा मुसल्मान सूफी इतिहास कारी दे विच शामिल है जा जिस किसम दा मुसल्मान सूफी दे विच बियानने जान दा है इस पक तो एवी विचारया जाना चाहिंदा है कि बाबा फरीद ना हिंदोस्तानी है ते ना पाकिस्तानी है और पंजाबी है पर पंजाब ते पंजाबी दा मुदा जब पंजाब ते पंजाबी दा कॉंसेप्ट बड़ा कॉंपलेक्स है बड़ा प्रॉब्लेमेटिक है इस करके पंजाबी सब्याचार पंजाबी as an adjective पंजाबी सब्याचार ते सहत दी बजाए पंजाब दा सब्याचार ते सहत कहना ज़ादा वाजब होएगा ना के पंजाबी अजेहा संकल्प पंजाब दा सब्याचार पंजाब दा सहत जड़ा ए विशेशन है गए ए संकल्प है गए ए विशाल पंजाब ते पंजाबियत दा हामी है अजेहा संकल्प एंथ्रोपॉल्जिकल है कौस्मॉल्जिकल है जिस दे तहट पंजाब दे सब्याचारते सहथ नू नरोल हिंदू मुस्लमान सिक्ष श्रैनियां विच जा हिंदोस्तानी पंजाब पाकिस्तानी पंजाब विच तकसीम नहीं कीता जा सकदा आजही वंड़ गेर इतिहासिक है क्योंकि पनजाब नो एक रिजन वजों देखन दी जरूर थेगी है ए वंड़ हिस्टरोग्राफिकल है हिस्ट्री ज नहीं जिस किसम दी है सियों वंड़ियां पाँच्छ ने ए इतिहास कारी दी शरारत हो सक्दी है जा इतिहास कारी दा प्रस्पेक्टिव हो सकता है एक हिस्ट्री दा प्रस्पेक्टिव नहीं है गा इस करके कोई जमाना सी पंजाब रिजन नू क्षेतर भी कहने सी इस ता कोई उद्धू भी पिछे चले जाएए तब पंजाब नू देश ते वतन भी किया जंदा सी पंजाब दे छोटे छोटे जिड़े कस्बे सी उन्ना दे समू नू वतन कहने सी देश कहने सी एक बहुत वड़ा है गया इस करके पंजाब हिंदू ते मुस्लिम मानता ओदों भी सी पर ओ अजहे मुसल्मान हिंदू सिखने सी जेड़े कलोनियल पीरिड दे विच फाल्ट लाइन्स दे जरिये पेश कीते गए पंजाब दी कलोनियल इतिहास कारी दे विच जेड़े हिंदू मुसल्मान सिखां दे वन सवन तामा सी डाइवरस्टी सी colonial discourse ने उननों डिफरेंसिस च बदलता सब तो वड़ी हिस्ट्रोग्राफी की कर रही है उस साथी है डाइवरस्टी जनों डिफरेंसिस दे विच बदल रही है एक सटल गेम है गी है जिड़ी समझन वाली है गी है इस पंजाब दे विच जिस दा मैं जिकर कर रहे है उप पंजाब सिंद तो लेके गंगा जमना तक दा दुआब दा है जिते महापार्टी भी रचना होई जिते रिगवेद भी लिखे गए ते जिते लहौर शेर दे विच दस सो पैंती तो लेके दस सतर तक एक पहली वार सूफी जम दे उते कशफ नादी किताब लिखे गई हूना असी उसनों केड़ी किताब कहांगे कि यह मुस्लमानी किताब है उप पंजाब दा सहत है जिमें रिगवेद पंजाब दा सहत है पंजाब दे विच शामुखी, गुर्मखी, संस्क्रिट, फार्सी, अरेबिक एथे रहे के जड़ा सहत रचया गया उप पंजाब दा सहत है इस करके असी एसनु कला पंजाबी ज़ा शामुखी ज़ा गुर्मखी तक महदूद ना करिये क्योंकि जड़ असी शामुखी ते गुर्मखी दी गल कर दे हैं, फिर अगए फिर चगड़ा किस दा हो जाना है, स्क्रिप्ट दा भी आ जाना है ए तदी मैं स्टार्ट दे विच किया कि पंजाबी जड़ा संकल्प है गया, वो प्रावलमेटिक है, ते कॉम्पलेक्स भी है गया तो इंस्टड वी शूड यूज दी वर्ड दी पंजाब कल्चर एंड हिस्ट्री दिस इस माई सिजेशन नोट सुपरिंपॉजिशन सो केंदा पावे है कि एस सारियां ते इस करके एक तरिंजनी समाज है जिसना कुड़ियां कठीयां होके चर्खा कातदियां ने जिसनों स्टरिंजन कहने हैं एक पंजाब एक तरिंजन है गया जिस चिपांट पांदे वनस वनतावांदे लोक जातां सब कठीयां रह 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 आने ते जिस पंजाब दी मैं गल कर रहा है हां उस पंजाब दे वेचे जिमें प्रफेसर पगवान जोश ने किया कि कीनू दुख सनाईए एस पंजाब दे वेचे सिर्फ दोई बाबे ने बाबा फरी ते बाबा नानक ते मज़े दी गल ए हगी है कि दोना दा जिदो तुसी किलाम पढ़ दे हूं तो नो पता लगए दा कि दोने कॉसमालजी कल ले दोना जो ब्रमंडी चेतना हेगी है ते एस तो भी वद दोना दी विशेशता की है कि दोने नान कॉनफरमिस्ट ने दोने नाबर ने ओप जड़ी एक्जिस्टिंग किसे किसम दी भी हैजमनी है किसे किसम दी तौस है किसे किसम दा गलबा है गया उसनु की करदेने डिफाई चैलेंज करदेने उसनु वंगार दे हैगे ने उनना दे सलोकां दा दियान सानु एदस्टा है कि कास्मालिजी की हुन दी है इतिहास दा स्ट्रक्शर की है गया जा इतिहास दी हॉलिस्टिक यूनि है गां ते मैं नू हज तक कोई एस्टान दी इतिहास कारी जा सहत कारी दी कोई एस्टान दी किताब नहीं मिली जिदे वेचे ए दस्या होए कि पंजाब दे इतिहास दी टेक्स्ट के में बनी जग क्यों पंजाब दे इतिहास दी टेक्स्ट है ही नहीं पंजाब दे कल्चर द हिंदोस्तानी पंजाब मनलो लेंदा पंजाब ते चड़दा पंजाब ता फिर भी समझाऊं दी है पर पाकिस्तानी पंजाब ते हिंदोस्तानी पंजाब ता बिलकुल एक जिस्टे नहीं करते हिस्ट्री जा एक ते कर रहे ने इस करके पंजाब दी टेक्स्ट है गी है जो छी मंग करदा है गया ओऐ है की असे हिस्ट्रोग्राफी नो इतिहास नो सिर्जदे के में है असे हिस्ट्री लिखने के में है गया Craft of Writing दा मोड की एसाड़े को ले इस करके इतिहास कर जड़ी माजूदा इतिहास करी है ओदे विच असी रप्चर के में create कर सकते हैं एंगा हिस्ट्री तो मेटा हिस्ट्री दा सफर बड़ा ideological है इतहास तो इतहास कारिवल जाना ए भी एक विचार तारीक मुदा है गए इगल में क्यूं कह रहे हैं गए इगल में इस करके कह रहे हैं गया क्योंकि जेड़ी ci सी इतहास दा ज़र सहेदा इतिहास लिख रहे हैं क्राफ्ट अफ हिस्ट्री क्राफ्ट अफ राइटिंग लिटरेचर जड़ा लिखन दा साड़े को ले मोड है गया ओदे विच तिन तत हुंदे ने तिनन वसी नजर अंदाज कीता होया है जड़े सहेद ने हिस्ट्रोग्रैफिच मिस ने क्यों? एक ता साड़े को ले तिन तत हुन देने सैंस़्ॉसनेस है एक इंटिल्क्ट है ते टिसरा इमैजिनेशन है इतिहास कार को ले तिनौवी मिस ने इतिहास कार सिरफ तियो गल कर रहे है ठीक है? मैं अगे जाके गल कराँगा मैं लो सैंसूसनेस जड़ीया तो अड़ीया इंद्रियावी बोद है जे मैं अकबर नो औरंग जेब नो जा बाबा नानक नो जिदों भी ने ना लएन ताँ मेरी जड़ीयां पंझे सेंसिज ने बोड़ी दिया उनना दे विच की संचार हो रहे हैं ना सुंदे ही और की चीज नो सिगनिफाई कर दियाने इतिहासकार इस चीज नो पकड़न दे विच ना काम जाब है ते क्योंकि इतिहासकार फैक्टोरियंटेड है गया इस करके ओओ इमेजिनेशन नो बड़ी फजूल समझता है वेर इस दे इमेजिनेशन इस दिए ओनली तिंग वी कन परसीड दी हिस्ट्री तो एगला तेनने एक सो कहनदा पावे है ते असी लिटरेचर नो ऐजे हिस्ट्री के में समझना है ते हिस्ट्री नो ऐजे लिटरेचर के में समझना है खास कर हुन जिदो वार्ड लेबल दे उते हिस्ट्री ते लिटरेचर दोना दी डिबेट जड़ी जड़ी ओना दी फ्रेम वर्क दी मेत्डॉलजी दी जड़ी डिबेट हागी है वा बदल रही है पिछले 50 साल ना तो पर्टिकॉलरली जिदों आसी फूको दी डिस्कॉर्स वारे गल कर दे हैं आसी लिंग्विस्टिक टर्म दी गल कर रहे हैं ते आसी फैक्ट वर्सेज फिक्शन दी गल कर दे हैं कि इतिहासकार फैक्ट वर्सित हुन वेस्ट दे विच जा जेडी मेतडॉलजी इवॉल्व हो रही है गिया ओ दे विच फैक्ट ते फिक्शन दा फर्क नी हैगा ते किसे जमाने चे साड़े को लेवी नी सी इतिहासा पुराना जिनना दी गल रमीला था पर कर रही है जिनना पगवान जोश ने अपने थर्ड वालियम दे विच गल कीती है जोड़ी तिन वालियम इननने लिखी है गेने कि फैक्ट दे फिक्शन दे विच कोई फर्क नी हैगा साड़े को लेवी ता रमैन महा पार्तनू असी साड़े इतिहास ता सोमा ने but how to look at them from the historical point of view is a question of a methodology and our perceptions also ए ए थे गल खड़ी है गया इस करके जिड़े माजूदा established archives ने उनना दे उते एस किसम दी जिड़ी emerging methodology है ओ प्रशन चेन लगा रही है गया उस वालिया चेन लगा रही है कि असी इतिहास करी नो किमें सिर्जदे हैं बाबा फरी ता हर कल्चर दा सतकार कर देने कल्चर नो ओ मिट्टी जा खाक समझ देने जिमें हूँई सर ने उनना दा स्लोक बोलिया फरीदा खाक न न न न को जीम दिया पैरत ले मोया उपर हो ओ खाक की है गया ओ खाक तो अड़ा कल्चर है उस कल्चर दे विच्छी तुसी पैदा होने हो गरो हने हो ते ओ दे विच कल्चर ने साड़े को ले हिस्ट्री ने साड़े को ले एक हिस्टॉरिकल टाइम जा एक हिस्टॉरिकल स्पेस नी हैगा वी हम नियुम्रस काइंड ओफ हिस्टॉरिकल टाइम मेरे ले कुछ हो रहा है फोक दे ले कुछ हो रहा है ओ दे ले कुछ हो रहागा असी ओस चीज न रोहानी ते फिलोसफी दे पद्दर ते लेके आंदेने बाबाची दे लोग पाशाच ने लोग पाशाच ने ओ के ने परोन दे पेचे फिलोसफी देखो बाबा फ्रीद was the first who elevated the folk language to the level of a philosophy it was not Sanskrit Latin or Greek but the people's language that was the historical contribution of बाबा फ्रीद नो इस करके की पंजाब ते पंजाबियत लई अजो के अज दे बुद्धी जीवी इस गल बारे फिकर मंध हन वेदा पुराना तो लेके गुलाम फ्रीद दे कलाम नो पढ़के बाबा फ्रीद दे बाबा नानक वांग की असी अपनी पाशा दे विच किसे फल्स फाना शब्द नो टर्मेनॉलजी नो कौइन कर पाएं के नहीं विद्यारती बैठे ने यूनिवस्टीज दे असी फूको पढ़ देयां दारीदा पढ़ देयां उन्ना दी जिदो ओरिजनल राइटिंग्स देख देयों ता उन्ना ने ब्रैक्ट दे विच लैटन ते ग्रीक दे शब्द पाए हुन देने क्योंकि उन्ना ने अब दियां रॉला जरूर पा रहे हैं कि पंजाबी पाशा खत्रेच है पंजाबी पाशा नी खत्रेच है कि आसी पंजाबी पाशा नो फिलॉसफाइज नी कर सके है गए क्योंकि साड़िच नलैकी बहुत है गिया बाबा फ्रीत दे बाबा ना नानत दी खूब हuning यह है कि उन्ना ने एक फिलसॉफिकल पद्र दे उते एलीवेट कीता है गा, इस समझन वाली गल है गिया, इस करके असी अर्थां प्रवर्चना दे, अर्थ ते प्रवर्चन, मीनिंग ते डिस्कोर्स दी, जड़े सफर है गया, जर्नी है गिया, असी उसनों पकड़ नी पौंदे है, उस अड़ कलावे तो बार हैगी है, अते असी वर्थमान प्रविक ते पूत काल दे आपस ते तंदरुस्त रिष्टे ने जड़े, उन्हान उस थापत करन दे विच नाकामियाब हैगा, ओदे विच सणों एक डिसकंटिन्यूटीज नजर आउं दियाने, क्यों आउं दियाने, क्यों इस्थैटिक्स शूर्णाइभी निजरे, क्यों दियाने, क्यों दियाएगा, विच च्तरी ने पहदने, क्यों होतने। इस करके मैंनुए लगदा है कि असी तत्थ वादियां असी सच वादी नहीं है ते इस करके बाबा फ्रीद बारे जो भी इतिहासकारी रची गई है ओ बाबा जी दी जीवनी जा बाबा जी दी कान खाप पाक पतन तक की महदूद है 1955 सब तो पहला किताब बड़ी लंबी चोड़ी गाल हो जानी है पर जस्ट पासिंग रिफरेंस सब तो पहला किताब एक बायोग्राफिकल किताब सी छोटा जा मौनोग्राफ ओ अपना निजामी साब ने लिखिया बाबा फरीद दे उत्ते नाइंटी फिफ्टी फाइव दे गया चाहे ओ इटन है गया चाहे शेकल है कोई भी है गया ओस बायोग्राफिक तो उत्ते नहीं जा सकी है उस दा कारण की है गया कि किसे ने भी बाबा फरीद दे श्लोक नहीं पड़े विच इस दी एक्चुलिट टेक्स्ट और सारी ओनी इट इट इस बेन वेरी कैलिसली अग्नोर्ड ओजे पढ़ोंगे ताह तो उन्हों कोई गल समझाएगी कि बाबा जी एन्ने वजे पैदा होई उत्थे आएं उठते सी एक गला ना लिये इतिहास काराने सारा इतिहास का लिख लिख चुके ने और उन्हों पर्शियन भी होंदी अच्छी तरह इसे इतिहास करने but they are confined only to the life and times of बाबा फ्रीद a very stereotype of a historiography नो इस करके बाबा फ्रीद जी नो ऐसे एक समय स्थान दे हवालया ना ली समझ दे समझाएगा उन्हों फ्रीद दे स्लोक जो ग्रुगरां सा विच दर्चन ओ इतिहास कारी दा हिस्सा क्यों नी क्यों नी है के हो सारी फ्रीद दी आप दे स्लोका दी गल बात एक हो रहा है वो हिस्सा ही नी हैगे फ्रीद दी गल बात पाक पतन दी गल बात केवल ते केवल इसलाम दे हवाले ना ली हुंदी है केवल ते केवल जिसरा गुरुनानक दी गल केवल ते केवल सिखिजम दे हवाले ना ली हुंदी ह उस तरह ही हो रही है मीरियां इस स्टेटमेंट दा एक मतबल है गया कि असी इत्हास दे सहत दोना नूं मूोज अलगु डुमेंगदे नूं मूज समघ दे हैं सहत दे निरेटिव समघ दे हैं तु Mac इंति स athletes ने एक historical truth है एक neckberry truth है बाबा ता ये कहब रहा है अपने पहले ही कहा रहा है कि साचता हर एक की छीज तो कहता अगमापार्क सकन्द साच पर साढ़े लितार लोगाए दोगाए एक historical साच है एक literature वाला साच है इस करके इतिहासक सच नो fact दे हवाले नाल ते सहएतेक साचनु फिक्षन दे हवाले नाल पढ़न दिसानु आदत है इसलिएई साचज जा तथ की हुंदा है यह विक बन्यादी सवाल है साचज जा तथ दी शकल सूरत की हुंदी है की साचज जा तत कलना empirical है की ओ दिखाई शकल सूरत दे तक कि महदूद है जाओ अबस्ट्रेक्ट है जाओ इंपिरिकल है तो सच की है तो तत की है असी एस दे नालने निजिट दे ही नहीं एनूं असी एक तरफ नजर अंदाज कर दे देयां सच ने तत्धा लबास भी पाया हुंदा है एक गल्नी है गी कि सच तत्ध नहीं हुंदा पर सच तत्ध तो अगे भी हुंदा है गया हिंदू मुस्लमान सिक सच भी ने पर एस सच तो अगा भी ने हुआ कोई नरोल हिंदू, नरोल मुस्लमान, नरोल सिख नहीं है गा मैंनो नहीं हजे तक पता लगया है गा कि ओ की है गा ओ दे विचो तत्ते साच्चते तत्त दोने एने कंप्लेक्स एने डालेक्टिकल यूनिटी है गिया कि इट रइक्षई एक्सराइश तो अस्ते साच्चते स्फेक्स करके तत्त किस किसम दे आर्काईश्च निवास कर दा है इस तत्ध पता किते है इदर स्रिणामा किते है कि सचच प्राचीन मद काली ते अधूनिक ते पोस्टमोर्डनिम सच भी हम दा कोई जे सच नो असी केटगराइज कर दे हैं कि इसे पॉस्ट मॉडनिजम इसे मॉडनिस्ट ए प्राचीन है मद काली है गया वट काइंड ओफ लिनियाल्टी भी आर पॉलिंग बाबा फ्रीत ता नहीं सी ऐस प्राद कम कर दा और ना बाबा नानक नू पताशी बाबा नानक ता प्राचीन सच दी भी गल करता मन लोचे लाना भी होवे ता आद सच, जगाद सच है भी सच हो भी सच सद्नू सिर्फ इबानी दे पदर ते समझढ़ादा अब फिलसॉफिकल पदर ते नहीं समझढ़दा क्योंकि क्यों असी बाबा इनु कदे फिलसॉफिकल देखे ही नहीं है ला इस करके जद फ्रीद दी गल बात इसलाम ते सूफी वाद दे संदर भी चुंदी है तद सानु की इलम होंदा है कि असी मनी है कि जदो बाबा नानक पाक पतन बाबा फ्रीद दे स्लोक के कठे करन कि नहीं यार मैं मुस्लमान दे ले आवाँ जाके स्लोक की बाबा जी दा विजन इस किसम दा कम्यूनिटेरियन विजन सी चलो कम्यूनलिजम ता नहीं होएगा की उनना दा एस्टरन दा कम्यूनिटेरियन विजन हैगा सी बाबा जी दा एक गलबी ता विचारन वाली है इन अवर्ड वियू की सी दोना दा मैं बाबा ना ना नग ते बाबा फ्रीद नो बड़ा एक समझ़ दा है मैं इस करके दोना दा एक अथा बार-बार रफरेंस दे रहां कि ए दो बन्यादी बाबे ने साथे को दो बन्यादी जिस नो कहने ने पैटरी कल्चर पेट्रियार्क ने सटे एना दे वर्ड वियू किसी ओसानू नहीं समझादा हैगा वर्ड वियू उन्हों जानना लई सब तो पहला सानू उन्हों दे स्लोक कानू पढ़ना पढ़ेगा की असी एता तस्लीम कर लेगा एं मन लेगा की उन्हों दे स्लोक रोहानी हन। इस सब तो पहला जानना होएगा कि जे असी उनना रोहानी सहत मन लेआ तब साध्य समने एक बेसिक स्वाले आएगा कि फिर सहत की है वट इस लिटरेचर? इपनियादी स्वाल है जे असी बाबा जी दे स्लोका नू रोहानी सहत मन लेआ इस करके की सहत दा विशा तथ है जा सहत दा विशा सच है सहत किस दी तलाश कर रहा है सनुए जानना जरूरी है कि सच तथ वांग नहीं हुंदा बाबा फ्रीत ते बाबा नानक दस्दे हन सच अगम अपार ते बेयंत है दोना दी बानी चे एकल ते हर समेश थांच मजूद रहन दाए उप्राचीन मद का लिजा मौडरन जा पोस्ट मौडरन नहीं है गा ते मनुख दा भी कसाच हुंदाए जो जात जमात मजब चवी हुंदाए ते जमात जात मजब तो अगाँ भी हुंदाए ओ भी कसाच है इस करके मनुख जमात जात मजब आद दे लई चिन्तित नहीं एता इतिहास कारी दी जा सहत कारी दी चिन्ता है गी है असल चिन्ता ता मनुख दी मनुख दे वजूद दी है अग्जिस्टेंशलिजम दी प्राब्लम मैसेज नो साथ तर कहनदा है गा इता साथे ते थोपया जा रहा है कि तेनू आप दी जात दा फिक्र नहीं इता कोई आएम में कमिशन कमूशन है तो इता अल दी प्लिटिकल मेलो गेम है ता एक्शली तुस्री अपने अंदर जिदो बंदा कला होंदा है उनो जिदो बंदे नो यार बुड़ा हो रहे हैं यार किते जवाक नो आना होजे आना होजे ओ एतानी केदा हाए मेरा जवाक शिक है किते आना होजे हिंदू है नो दी बेसिक कोस्चन इस दी एक्शिस्टेंशलिजम जिड़ा एक्सिन्शिलिजम जे प्राचीन मद काली जा हिंदू-मुस्लिम सिक्छ जा जातां चे बंडिया होया है फिर तां मनलो फिर मसला बहुत अख़ा है गा फिर अपा गाली ना करिये ते बेसिक सवाल जड़ा है गा ओ एक्सिन्शिलिजम दा है गा हीर नो ए फिकर नहीं कि ओदा ती दो रांजे नाल व्या एश करके नहीं हो रहा हैगा कि एक कबीले दे नाल मैंनो भी असी व्या नहीं कर दे हीर दा प्यों कहनदा भी तेरा व्या ती दो रांजे नाल एश करके नहीं हो सब दा क्योंकि अपने रुआत नहीं हैगी कि अपपा रांजे आनल वया करिये हीर ता इस मुद्डे ते लड़ी नहीं रही हीर ता है गया अजाद्दी दा ओधी ता अग्जिस्टेंस ता स्वाल है गया पर सानु सहत का रहा है ने त्यास का रहा है अए दस दा वारेश आभी कहना भी नहीं उता चूचक कह रहा है गा कि तेरा उते व्या नहीं कर सकते क्योंकि अपने स्याल ब्रादरी जड़ी स्याल कबीला और रांजे कबीले नहीं व्या नहीं करता उनु थोड़ा फरक पह रहा है हीर दा कोस्चन है गया बेसिक अग्जिस्टेंस दा उस दी फ्रीडम दा उस दी अजादी दा स्वाल है एस दे हीर लड़ रही है गया एस दे उत्ते हीर काजी दे नाल जिदो उस दी बैस हुंदी है ओ अग्जिस्टेंस दे कोस्चन दे उत्ते लड़ रही है गया ते काजी किस दे लड़ रहे है कि कुरान चे ऐ लिक्या है ओ करेंगी नहीं कुरान चे यह नहीं कुरान चे लिक्या है बंदेदा वजूद की हैगा बंदा अपने वजूद दे लई क्यों लड़ता हैगा ओ उप बंदी इंटर्प्रोटेशन कर रही है गिया जो बेसिक कोस्टिन की यह एक्जिस्टेंशलिजम दा है गया इस करके सानू वजूद दा जड़ा सवाल है गया ना उस एक्जिस्टेंशलिजम दा जड़ा सवाल है गया उस के ड़े यूग चे सब तो खातरनाक है प्रगती शीला ने सानू इक कोई गलस काई कि बई फ्यूडलिजम दे वेच किसे नू जादी नहीं सी एक्जिस्टेंश दा स्वाल खातरेच सी ते सब तो वड़ा खातरा खातरा इक्जिस्टेंश दा डेमोक्रेशी ते सोशलिजम चाहे अबिगस चैलेंज जिन्ना चैलेंज मन लो क्विसे भी सोशलिस्ट कांट्री दे वेच अग्जिस्टेंस दे ते जिन्ना ही देमोक्रेशी दे वेच ग्य्सिस्टेंश दा खातरा रहे एनना फुडलिजम दे विच्टा है ही नी सी इस इंपिरिलिजम, कलोनियलिजम, सोशलिजम और डेमोक्रेसी दे बिगेस्ट चैलेंज तो दी एग्जिस्टेंस अफ एमेनकाइंड उल्ट है शे इस करके हाँ असी अजादी मंग देयां पर क्योंकि देन वाले एक एने ने कि तुस्य अजादी नी मंग रहे तुस्य अनार की मंग रहे अजादी ते अनार की इचता फर्क होंगा इस करके बाबा फरीत ये भी दस देने कि जिन्ना ने इस सचनू पहचान लेया किसनू एग्जिस्टेंस दे सचनू बाबा जी कहने ने मैं उन्ना दे पैर भी चुमन नू ते आरा बलकि ओ कहने ने कि सच अगम अपार बे अंत है एस सचनू समझो जिन्ना ने एस समझ लेया बाबा जी कहने ने जिन्ना पचाता सच चुमा पैर मू उन्ना दे कहने ने पैरवी चुमन नो त्यारा जिनना ने एस सच नो पेशान लिया कि सच जड़ा है गया उट तथ तो भी अगे हुंदा है उट हिस्टॉरियन नो चैलेंज है बहुत वड़ा इस करके सच दिया जही फित्रत नो समझन लए केवल तथ मुलक मिसल खाने आजा आर्काइवस दी ज जरूरत है मैं क्योंकि पर्टिकुलर्ली स्टॉडेंट्स बैठे ने मैं आर्काइवस दी गल नहीं कर रहा है मैं आर्काइवस दी गल कर रहा है आर्काइवस दा साड़े तथन अल परे पहने असी आर्काइवस की में डेवलप कर देया इतिहास कारी ते सहत कारी नो तथ नहीं होंदा, अर्थ की होंदा है लिरिकल होंदा है अर्थ कदे एदर जानदा है कदे ओदर जानदा है साड़ी पकड़ तो कदे बार होंदा है साड़ी जद्धो जहदी एही है कि असी लीनियर तो लिरिकल के में बनने है ते एस्टेबलिश्मेंट दी जद्दो जहदे है कि असी लीरी कल तो इननों लीनियर के में बनाई है ते इस करके आर्थ जड़ा है यह जड़ा अर्थ है यह मल्टी लेयर हुंदा है इले विच कई परता ने इस विच रेजोनेंस हुंदी है इस वेरी इंपॉर्टेंट पॉ तो बात जड़ी जड़ी गूंज रहें दी है ते इस मोर इंपॉर्टेंट रेजोनेंस जड़ी है गिया उस दी उमर बड़ी लंबी हुंदी है रेजोनेंस इतिहास कारी तो अगा निकल ज़न दी है गिया साड़े दिमाग दे विच किया रेजोनेंस इस चल रही है ने बह हर रोज हिंदोस्तान तो पाकिस्तान ते पाकिस्तान तो हिंदोस्तान दिंच कई वार सफर करी जान दिया है मैं अखा मीच दे मीच दे लहूर पहुंच जाना अखा मीच दे मीच दे किते मैं अपने पिंड पहुंच दाना अख्खा मीच ते किते रेजोनेंस because रेजोनेंस दा बड़ा इंपॉर्टन्स दे असी रेजोनेंस दा रोल है जड़ा हिस्ट्रीच उस प्रती टोटली इग्नोरेंटा अलगर्स है गे है सानू समझ नहीं आँ दी की की किता जावे रेजोनेंस एक होर है गी है रेजोनेंस तत्थ मंगू च्पाऊं दी नहीं ए बड़ी नंगी चिट्टी गोरियां तो पंच फिर दी है ए रातनू भी फिर दी है रेजोनेंस इसानू तुम दी है कदे सताऊं दी है रेजोनेंस मल्टी लेर्ड है Resonance ही साच है Resonance लिरिकल है Linear नहीं है गी इस करके एतथा तरीकां तक सीमत नहीं है गी बाबा फरीद Resonance वारे एक स्लोक्ष कहने ने फरीदा दर दर वाज़े जाके क्यों डिटो कड़े आल ए ने दोसा मारे है हम दोसां को क्या हाल केंदा हो कड़े आल दी जड़ी Resonance है ओ केंदा कहरे है कि क्यों कुट रहे हूं मैं बाबा फरीद Resonance दी गल कर दे है गिने इस करके बाबा नाना खोरी भी सोलमी सदी दे विच बगदाद शेर दे विच जाके एक Resonance पैदा कर दे बाबा फरीद नौन मुस्लिम है ओ बगदाद शेर्च जानदा है अब्दुर्कादर जिलानी दे शेर्च ते बाबा की है अज कल दी जड़ी पाशा चल रही है उचे बाबा काफर है ओ बगदाद शेर्च जाके की कर दे है बांग देना बांग मुशलमान नी बांग है बाबा फृरीध देनाल मरदाना है ओ बांग देना पाई गुरदाश कैने ने फिर बाबा गया बगदाद नो बाहर जा किया अस्थाना एक बाबा अकाल रूप दूजा मरदाना दिती बांग नवाज कर सुन समान होया जहाना सुन मुन नगरी पई देख पीर पया है राना जिदो बाबे ने उते बांग देती तो बगदाद शेहर सुन हो गया पीर ने क्या हर रोज बांग हुंदी सी ये बांग केड़ी है बाबा इनु कोई फरक नहीं हैगा कि ये शंक चो बज रही है कड़ाल जो बज रही है जा एह किसे मसीद दी मुनार्त पते खड़े होके बज रही है बाबे नु रेखनेंस तक मत बला है ते पीर नु भी समझा रही है कि ये रेखनेंस देखी मीनिंग ने है इस करके बाबा दा जड़ा आरकाइज़ है उसनों आर्कियालजि तो समझें दी जरूर थेगी है बाबे दे पीर बाप इलम है कि बाबा मूमिन नहीं नमाज दी जो बांग दे रहा है बाबा टा रेजोनेंस है ना मोमिन है ना काफिर है इन पांज मुस्लमाना ना जिद रांजा बंसरी बजांदा ए रेजोनेंस पैदा करदा है पीरा नो खुश करन दे लई उनना दे विच्चों जड़े राग गांदा है रांजा ओदे विच्चों बहुत सारे राग शिवजी पैरों ते काली माता देना अलसमंद रख देने ते उनना नो सुनके न मुसलमान पीर नच्चन लागे जान देन ते हीर देन देने नो इफ दी रेजोनेंस इस मैं लो कम्यूनल और इवन दी कम्यूनिटेरियन समझो सानु करदार करेक्टर जड़े हैगे ने उक किमे किस किस शकल सूरत किस लिबास चले पेट के पेश कीते जान देने एनू समझन दी जरूरत है गिया उसनु बेनकाब कर दी जरूरत है गिया जड़े बाबे कर रही सी दोने इस करके इतिहास कारी ते सहत कारी ते दस्दी है कि यसी हिंदू है सिखा मुसल्मान है कि एक गुर्मत काव है एक पगती काव है एक सूफी काव है पर एन दस्दी कि रबाब बंसरी ते चनाब कौन ने कि रबाब मुसल ते चनाब दा पानी जा चनाब दे पतन ए तक कम्यूनल जा कम्यूनिटेरियन किते नी लेखे होई अंग्रेजा ने भी नी लेखे है इनना बारे ता साधे बारे ता लेखता मरदाना मुस्लमान है मरदाने दे हाथ जड़ी रबाब हैगी यह उदा की करोंगे जिब मुस्लमान ने रबाब फड़ लीता हूँ मुस्लमानी रबाब होगी यह जड़े हैगे ने एस करके जिदो मैं एस सुझदा की रबाब मुस्लमानी है जा हिंदू है ता मन्टो दे टोबा टेक सिंग याद आ जाता है मन्टो दे टुबा टेक सिंग दे विच बंसरी दे चनाब दी अग्जिस्टेंशलिजम दी प्रावलम है गिया ओ कहने मैंनू ना कहूँ है मैं बेशक चली गई है एक मुसल्मान दे हाथ दे विच जा एक हिंदू क्रिशन दे हाथ जे बंसरी है पर मेरी ता एक्जिस्टेंस अपनी है मैं मुसल्मान नी हैगी ना मैं हिंदू हैगी ना मैं सुफी कावा ना पक्ती कावा ना मैं गुर्मत कावागा मैं ता कावाँ मैं ता लिरिकला मैं लीनियर नी हैगी मैं प्रोज नी हैगी मैं पोईमा इस करके इतिहास कारी ते सहत कारी जा इतिहास कार ते सहत कार ते असी सारे जो शब्द सुन्दे हैं जो रेजोनेंस जा गून्स दा सर्बन नहीं कर दे असी रेजोनेंस दा सर्बन नहीं कर दे असी पाठ कर दे हैं ते पाठ असी हर रोज करी जाने हैं सुबाशा तिन्य चारे टैम करी जाने है पंजब कई वर पंजबी कर देन कई पंजबार नमाज पढ़ देने हैं असी पाट कर रहे हैं असी ओदे अंदर जड़ी रेजोनेंस है असी ओशनू नहीं सुन दे हाँ मेरे एकदम याद आगया एक फोक है कहना रब कोई न्याना है नहीं जिन उटलीया नाल समझाओ ना है एक पातरदा शेर है कहना काले तंदे चटे सिके चाड़ गए वपारी मंदर बिच मुस्काई जाबे फिर भी क्रिशन मुरारी क्यों साध्य को ले रेजोनिंस नहीं है कि इस करके रेजोनिंस जा गौन्च संगीत है उच समवेदना है ओना की है, जिस शब्ट च र Le Tillста नहीं हुन्दी, उना रबाब च रुण्डी हुन्दी, वन्जली हुन्दी है, मरदना हीर ते रंजा, इत्हास चो मन्फी हो जान्दे, जे रबाब वंजली ना हुन्दे इस करके केवल हकूमत ते हुकम राना दा इतिहास होना सी बाबा नानक जो दा रेजोनेंस दी गुंजदा इलहाम हुन्दा है एसास हुन्दा है उस सब तो पहला मरदाने नो ओ केंदे ने बाबे नो सान नो एही सखाया जा रहा कि बाबा इनो बाबा इनो बाणी उत्तर के आई बाबा इनो बाणी नहीं उत्तर दी सी बाबा नो रेजोनेंस उत्तर दी सी रेट ते बाबर दा ते रूहां ते उस्दा राज सी रेट मीन्स तरती ते ते ता बाबर राज कर रहा सी रू एजड़ी ए ते बाबा नानक राज करता सी रेत ते ते बाबर दा सी रूहां ते उसदा राज सी ओ जो अक्सर आखदा सी छेड मरदाने रबाब बाबा ये कहने भी उत्रिय हुन तो रबाब चला इस करके बाबा फ्रीज जी जा बाबा नानक दी बानी दे इतिहास लई जिन्दा है क्योंकि उस्विच रेजोनेंस है मैं ये कहना हुना एक जस पासिंग रिफरेंस की पंजवे पास्चाई ने बहुत अच्छा कीकता की गुरू गरांट साथ दे पिछे इती लिखता बी ए रेजोनेंस एस नू समझव इती नहीं ता कंप्यूटर ता योग सी फलाने दी बानी 1415 1515 बटनी दबने सी ना बिकाज तुसी देखो कि 1644 गुरू गरांट साथ दसंकालन हो रहा है बाबाबाई विज्डम देखो कि नहीं बढ़ती है इस करके इतिहास कारी ते सहत कारी ने जो साड़ी सियास नल दोस्ती पाई हुई है सानू लुकाई नो रेजोनेंस तो महरूम कीता हुए है साड़े इतिहास ते सहत चों रेजोनेंस मन फी है दोस्ती दी महक सी जिदो रबाब चो सरगम उदे हुंदी सी गुरू दे बोल सवेरी पौन वांगू जाग दे ने अजवी संगच गुरू दे बोल ने पर सुर नहीं मेरा नानक अकला रह गया है बहुत दिन बीट गए संगच मर्दाना नहीं आया जाओ कोई उसनों मोड के लियाओ मर्दाना ता रेजोनेंस है असी मर्दाने नों पता नहीं कि थे रेक्टर क्या कोई पाई गुरू दास तर बड़े कहना है इक बाबा काल पुरू दूजा मर्दाना नहीं वह नहीं वड़ा है साखियां बहुत कुछ दस्दियां ने पर हज़र टाइम नहीं इस करके सानों ए दस्दा है कि सच ता ओ इत्यास तिस मुचे ब्रहमंडच विचर रहा है जिते रीप्रेजेंटेशन है गी है जिते ट्रांसिडेंस है गी है जिते नगेशन दी डालेक्टिक्स नी है गी जिते रीप्रेजेंटेशन दी डालेक्टिक्स है जिते रेसोप्रासिटी है जिते एक्सचेंज है जिते डायलोग है रेजोनेंस भी होते है ते सानों इतिहास कारा नो मेंट्रीम हिस्ट्रोग्राफी ने सानू निगेशन सिखाई है ओ निगेशन नो असी समझिये मुद्दा ता एंथरोपालजी कल ते कॉस्मालजी कल कॉंशियसनेस ता है जिस दी नमाइन की बाबा फ्री ते बाबा नानक कर रहे हैं anthropological ते cosmological चेतना ही सानू इतिहास ते सहद दे structure नू समझन दी जरूर कर समझ दिया असी तो हजे तक पंजाब दे विच्चर मेंडिया दे तक मैंनो इनी knowledge नी पंजाब दे इतिहास दे असी हजे structure नी लब सके कि पंजाब दे इतिहास दे structure कि थे है पंजाब दे इतिहास दे structure की है गा इस साथ लब्या नी गया है गा असी की है पंजाब दे इतिहास नू conceptualize नी कर सके है गे जिदों असी conceptualize करांगे असी फेर ही अगे बदांगे ना असी world level दी debate पंजाब बारे ओदी चलावांगे when we will be able to conceptualize the structures of a पंजाब history ए है कि इस करके archaeological ग्यान ते anthropological cosmological ग्यान जिड़ा है गया उदी knowledge है इस बड़ा जटल एक exercise है पर असी इस exercise नू बहुत हजारा सालनातों नजर अंदाज कर दे आ रहे है गया क्योंकि असी complexity नू सड़े समझ नहीं हो दी जा जान बुझ के जा political कारना करके set aside कर देने है जरूर थे गया कि इस complexity नू intelligible बनाईए जौला तेहा है कि complexity नू इतिहास कार intelligible की में बनाऊंदे लाई के philosopher ए ए ए ए ए एक मसला है गया पर असी की है कि असी ता एनने ज़्यादा तोए टिबे पैदा करते एनने complex बनाते कि बाबा फरीद फर्माओंदे ने फरीदा मन मैदान कर तोए टिबे ला फरीद कह रहा है कि जड़ियां तेनने हे बिट फॉल जड़ियां complexity पर इननों तू ला इननों मैदाननों साफ कर बाबा फरीद कह रहे ने इस करके बाबा फरीद anthropological ते कॉस्मोलजिकल चेतना नाल लब्रेज ने परे होई है गे ने ब्रमंड दी हर शे चो उननों एक representation ते एक transcendence दी dialectics नजर रहूं दी है इस संदरव चो मैं एक गुलाम फरीद दी काफी तो उननों चार लाइना सुनाना गुलाम फरीद बाबा फरीद तो लेके बारा सो तो लेके गुलाम फरीद उननी सो एक चमर दा जड़ा आट सो साल दा पंजाब दा इतिहास है गया उस दे विच्च की है उननों conceptualize के में कर दा है गुलाम फरीद उस उननो वाली गल है गुलाम फरीद कहना रहा है एह हुसन हकी की नूर अजल तैनू मस्जद मंदर देर कहूं तैनू पोथी ते कुरान कहूं तैनू दशरत लक्षमन राम कहूं तैनू सीता जा जनान कहूं बल्देव जशोदा नंद कहूं तेनु कृशन कनहिया कान कहूं तेनु गीत कहूं गीता कहूं गरंत कहूं वेद कहूं तेनु ग्यां कहूं अग्यान कहूं एया reality दि Vietnamese पई एया ओदी डिस्कोर्स के में ओहो कर रहा है गया ते इस करके बाबा फ्रीद दी एंथ्रोपालजी कल ते कॉस्मालजी कल जड़ी है गिया ओ बाबा फ्रीद दी जिदो तुसी नानक ते बाबा फ्रीद दी इस किसम दी सलोक का चौँ इस किसम दी कॉस्मालजीकल चेतना नू लब दें हो ता तुसी शिशालजी नू ते थियॉलजी नू वंगार रहे क्यों साड़ा नुकसान ता शिशालजी ते मैं लग थियॉलजी ने बहुत कीता है ना मैं लग यह नहीं कहना मैं कलोनियलिजम दे कोई असनी डिबेट कोई मार्कसिस डिबेट नहीं रिचा रहे हैंगा मैं कहरे हैंगा कि कलोनियलिजम दे आन तो पहला साड़े को ले शिशालजी दी की नेचर की सी साड़े को ले थियॉलजी दी नेचर की सी theology तो गुरु नानक जी भी बहुत वड़ी है गुरु नानक जी जी वी psychology है 20 साल बाबा नानक जी उदासियां कर दे रहे मरदाना मुस्लमान सी बाबा जी ने एक दिन भी निकिया कि मरदानिया भी तूँ कुछ मड़े जाए दर सिक्के कर नहीं आजा नो इट वस नेवर कॉस्चन बलके एक जन्म साकी दे वेचे एक फोकलोर दी गाल कर रहे हैं क्योंकि मरदाना दस साल बड़ा सी बाबा जी तो ओ जो गुजरन लगया था बाबा जी कहने मरदाने में नो आया लादा तू प्रान छड़ेंगा पाई तो दस तैननो दफन करिये के तैननो जलाइए करना बाबा जी हज़ता कैथी रुके हैं इसे पार्ट अफ फोकलोर स्वाल की है इस दो गलना बड़ी हैं इंपॉर्टेंट ने की गुरू चेले दा रलेशन्शिप किनना डियलॉजिकल है हगमानिक नहीं हैगा कि जड़ा मैं कहता हूँ ही ठीक है लुकेट दी ट्रडिशन ओफ इसिखिजम हाँ लिब्रल हाँ डेमोक्राटिक अड़ डियलॉजिकल इस सब नव एस करके यह जड़ा कॉस्मिक है कॉस्मिक जिदों बंदा कॉस्मिक होएगा ओ दों बंदा ब्रेव होएगा जिदों ब्रेव होएगा तों हर इक प्रकार दे रिष्टे ने न जड़े ओना नों होर तरह दे ओ शिश लॉजिकल नहीं होएगा बाबा फ्रीद जी जे कॉस्मिक ने ता राब दे नालना हस्वेंड वाइफ दा रिलेशन पैदा कर रहे है ये वड़ी गला एक जिड़ा बंदा है गया है जिड़ा महलो कटर थियॉलजिकल है ओ कहेगा तु राब दे नालना रिष्टे पाउना तेरा की मतवल तु राब नाल रिष्टे पा रहे है बाबा फ्रीद कहांदा आज ना सुत्ति कंत से हो अंग मुड मुड जाए कहांदा मैता आप दे बिलावड दे नाल आज हम विस्तर नहीं होई बाबा नाना कहादा जिनके चोले रतड़े कंत तेना के पास हस्पेंड वाइफ रिलेशनशिप क्यों बोथ हर कॉस्मोल्जिकल ओ इस तरह दा इडिपस कंप्लेक्स जड़ा है गा ओ इथे नहीं है गा एक गलनों बड़ी समझन वाली है इस करके बाबा फ्रीद दी जड़ी है गिया और आप दे विच इस किसम दी जड़ी ओ दे विच जड़ी सेंसोसनेस है उस दे विच जड़ी इंटलेक्शन ते इमेजिनेशन है ओनों समझीए ते ततादी जेथ सासी ऐ समझ लाँगे तास आनु इशक हकीकी ते इशक मिजाजी दे मैंने बड़ी जल्दी समझा ज़नंगे भी एकी चीज हूंदी है गिया इस करके मैं ए समझदा कि पंजाब दी जड़ी हिस्टरी है अश्छी उश्णू पंजाब दी हिस्टरी नू असी हिस्टॉरी साइज सुना करिए असी फिलासफी फाइज करिए उसनु फिलासफी दे विचो कुछ कडिए ब्रमन्ड दी हरी किश है बाबा नानक दे बाबा फ्रीद नु पता सी कि एक खास रिष्टियां दे विच विचर रही है गिया जब लग दुनिया रही है नानक किश सुनिये किश कईये ए बाबा नानक क्यों जे बाबा नानक जिनु इस गल्दी सोजी सी भी किश सुनिये किश कईये ताहीं बाबा फ्री दे स्लोक और लैन गए ताहीं सब गुरुआं दी पीरा फकीरा दी बानी गुरु गुरान साब दे विच दर्ज है गी है मैं लोग जड़ा डायलोग दी डायलोग है जड़ा वो कास्मालजिकल चेतना तो गैर होई नहीं सकता बाबा फ्रीद एक सलोक्च कहने ने एक कोईल एकाली कोईल तू कित गुनकाली है बंदे आच देखो कॉंशियसनेस दी हाइट देखो कि बाबा फ्रीद जड़ा है गया है वो पूरे ब्रमंड दी हर शैदे नाल डायलोग कर रहे है कले बंदे नाल ली कर रहे है वो कोईल नाल भी कर रहे है वो फिर कह रहे है कहने एक काली कोईल तू कित गुनकाली उप के अपने प्रया की बिरहा की जाली केनी मैं ओदे बिरहाच अब दे कहनी महभूब बिरहाच जाल रही है Now what is more important in this слok of BABBA FREED कि कोईल त काली हुन दी है BABBA FREED क के ऊचली काली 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 BABBA FREED है नगे समझ दारताए है गए कोईल त जुन दी हो काली है उनू काली कहने की जरूरत है ? कित गुनकाली , काली जेड़ा objective है उनू लान दी जरूरत क्युं है ? यह जैनि के ए समयोटिकस जी आर्थ लभण दी, तब देर थिनू जरूरण समझने चाहीं दीया क्योंकि बभा ना बिहा नो एमफसेज करन लई काड़े रंग नो दस दिया है गा इजनी के जिदो सी अर्था नो आएं लब लांगे ऐस तरह ट्रेस करांगे तां सनु पंजाब दा कल्चर हिस्ट्री ते हिस्ट्रोग्राफी नियां खेड़ाने जड़ियां और समझा जान गियां की एक की गल बात हैगी है ते एनियां गलन कोई समरी नियुक्त आए ते खेड़े है ते टे खेड़े को इचार मदा एक्सप्रेस करें और नहीं कोई समरी नहीं हो सब्सक्रियां का। प्रेजंटेशन होवे तो उन्हों किसे दो चार गलना दे विच समाप नहीं कीता जा सकता है पर जिमें उन्हा निगाल कीती जदो वो आवदी गल करते इस ते मेरे नार मन विच भी कुछ रेजोनेट कर रहा सी ते मैल क्या के स्टूडेंट्स वास्ते में तिन चार गलना जडियाने वो सामने उना दे रखांगा शायद होनानू बाज का माउन और उस तो बाद आपां दो स्वाल तिन यादा नी दो तिन तुसी सारे ठग गए होंगे इनना विचाल लेक्चर सुनके होंगे साडे सारे साउथ एशिया दी एक मेन समस्या ये है कि साडे आज एक अल्दा एसास हो रहे है कि capitalist modernity ने साड़े ना बड़ा खिलवाड कीता है। उन्हाने जड़ी politics सानू दिती है उस politics ने साड़ा बड़ा खिलवाड कीता है। उन्हें बड़ियां साड़ियां जिन्हों वो कहें दे डाइवर्सिटी जिन्हों divisions बना के सानू आप हुच लड़ाया। पर नार स्वाल पैदा होंदा कि इस विच उसी कि में निकल गिये। कोई ऐसी साड़े कोड़े alternative paradigm है जेड़ी उस capitalist modernity नो counter करके असी ओ तो बार खड़े होंगे काल कर सकिये मेरे ख्याल विच आज इदी जड़ा लेक्चर सी इदे विच एक concept बार बार आया है चाहिए ओ concept इस पॉइंट विच तो नहीं रख्या गया ओए concept of resonance के जे असी अपने पूर्णे टेक्स ने साड़े सब्याचार दे विच साड़े गुरुणा ते पीरां दी जे इसी ओना दी गल्दा resonance सुनिये तर शायद सानुई दे विच हो कोई हाले लबन वास्ते गल मिल सकती है resonance दे विच तो मैंनों लगया जी मैं वो कह रहे हो न अपने लेक्चर विच के एक पासे तब politics of identity है जेडी के western paradigm तो आ रही है modernity तो आ रही है दूसरी तरफ what he called the politics of resonance है should politics of resonance जेडी है ओई सानु ये थो बार कड सकती है politics identity जेडी हो बार-बार सानु हो थे कुमन के इरिया दे विच पाई ही रखेगी और इदे वास्ते सानु सानु तिन जेडे साडे में ठिंकर ने हिंदुस्तान दी सब इता बारे उनना नू वल मुड़ना पहेगा एका महातमा बुद्ध मैं अठवी जमास साजदो उनना ने मैं लेक्चर पड़े उनना पड़े जीवन उदी पहली लाइन सी संसार दुखाना कार है पर उस तो बार दो बड़े महान जेडे ठिंकर आए हो है फरीद और उस तो बाद गुरु नानक इनना दो आंठिंकर्स ने एक गलते रिकगनाईज कीती बुद्धी के संसार दुखाना कार है और जिन्दगी दे दिये विच दुखाना तेल ना पाए ते चेतन ता जड़ी और रोशन नहीं हो सकती विच दुखान दे जड़ी पाएगा बाबा नानक बाठारे इस बाल मुर्द है दुखाना बुर्द है पर फरीद जे बाबा नानक ने एक चीज़ जड़ी साधाना दिती हो है वह नोशन अ प्रीद जब बाद गंड़ी नोशन ऐ निसाना दे विच जे शौ प्रीत न जाए फृरीदा किती जोवन प्रीत बिन सुक के कमलाए और इसी तरह बावनान बार बार जड़िये प्रीत दी गल रख दया है इत दो गला ने प्रीत ते संसार जड़ा दुखांदा का रहा है इनना पैराडाइम्स दी रेजोनेंस दी तो ही सानू कोई सब कर दूसरी चीज़ मनुएचो लभी ओ है सबयाचार कि सबयाचार जेड़ा ओंडीयां तो अगे निकड़ जाओ तो ब सब पर निकल लगे फिर मैं तो आनों एक होर प्लेंटे मिल रहे हैं तुसी भी पंजाबी हो मैं भी पंजाबी आपाए इस गल्दा जिकर नहीं करना के तुसी कौन हो तुड़ी नेरो डेंटिटी की है इस गल्दी तीसरी एक गल जड़ी साधे नाल तुरी आईया और जड़ी सा मैं नहीं हाजर ओ मेरी मैं भी हाजर हैं जिन्हों मैं सोचया से पिछे छड़ाया हैं माने एक टुटिया होया रबाब तितानिक प्रशन जया सच खांडदा वासा केड़े जंगल विच मैं इस शेहर दिया सड़कांते रस्ता फुल गया कि ए हालत पुझी है हो मैंने जड़ी मैं मैं सोचा ऐसी पिछे और जड़ी गाल दे अब गुरू नानक दे और गुरू ग्रांत साहव दी और सिख फलस्फे दी इक कोई एक माद है हुआ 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 है और मैं सोचा ऐसी पिछे शाड़े हो तो मेरा पिछा नी शाड़े है मेरे नाली जा रही है और तीसरी गाल जड़ी है नाने बहुत वदिया कही है और सानु अदे बारे सोचन दी लोड है ओ अग गुंज दा जड़ा संकल्प है रेजोनेंस दा जड़ा संकल्प है कि सानु अपने पास्ट दे विच्छों अपने सब अचार्दियां तेहा ने उनना विच्छों एक गुंज नू सुन दी लोड है इदी बजाए कैसी कोई फिनिश्ट फलस्फा सुनिए या कोई सुजी सुनिए ओ ठीक नहीं गुंज गेडिया उसाड़े मान विच्छावे गुर्बाणी दे उत्ते एक चीज़ दे बढ़ूंगा वचार की दिता है इदे तो मैं बिल्कुल नपेज़े मैं बिल्कुल बे अकल नूसता हूँ ओ है म्यूसिक साड़े चो किन्ने लोग ने जैडे इस गल नू महसूस कर देने कि गुर्बाणी मैứng ते दा आरत क्यों है हां रागा दे उत्ते क्यों है ओ सारा संकल्प रागा दो दे पिछी ओ कूँझ दा संकल्प है पुरी दे पुरी ऐक कूँझ है रागा दे विच जेडि सथी आत्मा दे विच जे ओ रगा दी गूंज साथी आत्मा दी गूंज नो जगा नहीं सकती ते फिर तुसी गुर्बानी सुनता रहे हो पर गुर्बानी दे विच अपने मन उत्र नहीं रही तो अड़े के दे ते मैं इती गल बंद करता है दो सवाल आप हम पुछांगे उस तो बाद फिर आप हम बंद करते हैं को कि यह दे बारे बहुत सारे सवाल उट सकतेने इस करके ऐसी बैस लंबी नहीं करांगे सिर्फ दो सवालों मित्र जेड़े सोच देने कि जरूर होना ने दो सवाल पहूंडेने इस बिट आउट आउट आप कॉंटेस्ट के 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 गुर्णानक साथ और फ्रीज साथ विच मेरे ख्याल जे साल ना फरक है एट फिफ्टी सर दसो के जो दो गुर्णा तुसी क्या होने गुर्णानक साब गए हो थे पाक पतन दे विच ते उनना दे जड़ी के राइटिंग लाया के आए श्रोग लाया के आए उस टेम की सी यो कोई की पैंड राइव सी यह की कंप्यूटर सी गा के गुर्णारक साथ नो पता लगा के शेख बाबा फ्रीद भी है के ने फिर ओ प्रिजर्व किस तरह के इंगे कि उनना दी बानी की पेपर सी गा हाई होएगी है आए नहीं कह रहे है कि की टेकनीक है कि कि तिन सो साल भी होना दी राइटिंग ठीक रही फिर बापाजी लेया के आए फिर उन्हों प्रिंट किता गया फिर कंपाइल किता अब ग्रुग रहन साब एदे थोड़ी लाइट देओ थोड़ी अब और वह पहुत बन्या सोब एक जारा है तो इस वाल कुछ सवाब ने गई है कि आप कोई चीज नहीं है कि आजए देओं कि आप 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 सब्सक्राइब को लिए इतना गार्गर्ण सागर्ण पार्टिता है और याज मौझूद है असी नहीं पुला मुझूद है कि दुनिया भी बड़ा कुछ है असी गुदू साहब दे पानिकास देखकर खुश हो जाले हैं अगरा जलूब नहीं मिलना तो तो नहीं प्रोफेसर महिंदर सिंग ने आज बड़ी सपश्ट तरुके कही है कि सानों नहीं पता सी के इटा वड़ा खजाना के है और खजाने नहीं और खजाने नहीं पूंची नहीं तो आड़े सामने पेश दो के आज बोड़न एक हमयों है कि अक्तित दृता है के झेलिआ नूरे खुदारी एक ह मुप पर घाह जड़ा पकुदे आदमन गोलभेज मनसमें हो गया रस्ता चत जिन्री आरास्ता पुच गया मजन armally इंठ ऋए मिल्क दिल बर दिल ऑष्चाज को चॉम नंजीवन हड्ken록 दे cura B.I.D. back Memме aja जीवन देगिए जीवन दीवन के लिए पुच्छा की तिन सो साल दा फरक सी मेरी वास तनाई दे रही है हूं ने इस दे विच दो तिन गलाने फिर उनने कुछ है की हो दो कोई पैंडराइब सी जब कि असी अपनी लाइफ चर जिदों दी स्रिष्टी बनीया थे हुन तक असी कल्य हिस्टॉरिकल टाइम जनी जीन दे हैं साइमिल्टेनियस्टी वी लिव इन हिस्टॉरिकल एंड मिठोल्जिकल टाइम इजर टाइम दा कॉंसेप्ट है ना इस सदे को ले कितों आया जेड़ा आ टाइम ऐगी तिन सो साल दा फरक सी हो उन्हों के में मिले है मैं पहले दिए सिर टाइम असी एट टाइम मिठोल जी इसनो असे आप्डी पाषा दे वेच एक होड टाइम भी जी रहे हैं एकस एक contemporary टाइम जी रहे हैं जिसनो असी synchronic कहने है एक diachronic असी इतिहास भी जी रहे हो ने है नमबर वान इस करके टाइम दा जितनों असे पिछले past नू'm मौडरन ट्रेमेनलजी दे विच सोचन लग जाने है गड़बड हो जाने है साड़े दमाग चे आया भी कि आई कि में कि उस्तरां दी कोई पेंडराइव काइंड होएगी ए गल उत्थो निकल दिया है कि साड़े चो एना साइंटिफिक पारू हो गया कि साड़े चे इमेजिन सेंस्वस्नेस ते इंटलेक्ट तिन्ने मन्फी हो गए अची सोच नहीं सकते मैं तो नहीं के गल दसता हूं आर्सी टेंपल ने तिन वॉलियम चे लीजेंड आफ पंजाब लिखी सेकंड वॉलियम दे प्रिफेस दे विच लिख दा है कि इन वान आफ दी जनम साखी इक जन टेंपल वेस्टरन है ओ कहनदा एक जनम साखी दे वेचर बाबा नानक दे बाबा फ्रीद बैठे गल्ना कर रहे ने अग्गे फिरो दा कमेंट बढ़ा ब्यूटिफूल है आर्सी टेंपल दा ओ कहनदा इस आर दी पायस फ्रॉड आफ दी फोक पायस फ्रॉड आफ दी फोक फोक तसवर कर रही है मैं बैठा बैठा तसवर पता नहीं की की करदा हर रोज डेली तुसी भी कर दे है गयों ते जिदो बाबा फ्रीद हो थे जानदा है गया ओ एक को ओरल हाँ चीतों बाबा नानक सोड़ मी सदी ते विच एथे हुंदे ने ता ओ समय ना ता कंप्यूट सी ना साथे को ले मुबाइल सी ना डेली न्यूज कनवे हुंदी सी ओ समय फोक लेवल दे उते बाबा फ्रीद दे स्लोक सी जड़े ओ लोकां दे मूँ जबानी सर्कुलेट कर रहे सी ओरल ट्रडिशन वर सो स्ट्रॉंग फिर बाबा जी जिदो उत्थे जान देने पाक पत और कोई फ्रीद ओ समय भी लिखत चनी सी फ्रीद दे स्लोक नो फ्रीद दे स्लोक ताहीं तहई दे बारे स्वाल उठेया कि वाके फ्रीद दे स्लोक जड़े है गेजी हो ग्रुगरन सावाले इड़े बड़ी परानी है मैं उस दे विच नहीं पहना चान्दा कृषन अधर फुटनोट तट्स दिफरन फॉर्ण नोग अधर ही नागा तट्स ही बड़े हिंसाप परीके और अधर आरहे हैं इस ऐसे अधर बापा पीजर तो कि में जो दें जासा है इसे हमादे ना अधर आज जैसे अधर अधर आज जो अधर आधर आज से तो लोग शिद्वी यह कि बाबा फृट अधर क इवाल्व करनी पहनी है तो दे डिफरेंट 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 वेन ए इन एक वारिशा दे उते ही पिक्तोरियल चीज लहीं बैटा मैच पॉआनी है अच्छा मैं ख्याजी मैंना एक वारिशाद जड़ी हीर है ना हीर दिया जड़ी है पराने किस्ते हैं चीज फोटों हों दियां सी ना उननों मैं कठी करीब बैठा है गां मैं उननों च्छपवान है एदे लई बड़े पैसे दी जरूरत है ओ कहने भी किसे ने राजी नहीं ह करन दे लेए अशी कोई फंडिक त्यार नहीं है गया इता ओधी होएगा ना जेदो कोई तक गया आएगा ना कोई तक करेगा ना ठीक है ने एक आए फार्मूला ता है नहीं कि एस तरह हो जेगा ठादेने कर लो एस तरह नहीं होना है गाए इस चेता ही निस अड़ेज पै है कि परस्ट गोड़ दा बहुत सर्व लोगें नाम सुनेया आप बहुत सर्व लोगें पढ़ेया ते मैं जो लगया बता कि बड़ी चंगी रिस्पॉंस हारी तो मैं खुशी होई कि जिस परपस लिए सदन बढ़े है वो मंतर पूरा होगा है मैं शुकर गजा रहा हूं ग गोड़ साब दा कि प्रणा प्यार सदन देनाला अपने जिए में छड़ के मैं कि तुसी आउना दे मन देनाला कि ठीक आज़ वांगे आपसे प्रगवान जोश बहुत उच्छी वस्तावेच निजी जीनमन बारे गल नहीं कर निजी दी किते कि मैं तबदील हुए है कि की पर एक अच्छी गले है कि मैं पहला जिकर कीता है सदन देनाल उनना जुड़ा बने हुए तीजी चंगी गल की है कि तोड़े सारे लोग आने एक मेरे सजन बैठे हैं वो कहें दे मिनों इन्विटेशन नहीं पोची मैं कहें जी बड़ी मारी कर देनाल लोग लंप देनाल अगला प्रोग्राम जना सड़ा रहेगा आठ मेरे नूं एक सजनान जनने अमर दीप सिंग आग गुरुनार के वारे वो सारी थामाद लेगे जिते बावन नाने के बड़ी मुश्किर ना लगे ते डॉकुमेंटरी सीरीज ब्राइए चबी इस सेंवेच अप्पा उधर ड निते शहीं कर सकते हैं इतरी सफ्षिंस फोन आया है किसी ने गई यह थी कैदा बाकी ठीक है लेकिन गुरुनानक तो ना जी नहीं हिला हुँघ्ञानक तो इनन तो इना बंदा पद्द ना कया बंदा शी ना गुरुनानक युची को उने घुनानक देव युची बढाकर करते हैं गुर्णानक जुनाया है वो देव नी ऑगा हिंदुरी जी न गुदाइब घृप्सक्राइब कर देखे नहीं तो साठी क्वश्व पिंजाबी विछ अच्छा मुकी तो नहीं दोना विछ हिंदी विच अंग्रेजी हिंदी जार सीरी बन चुके हैं तो तर पहला जाओना अफगानिस तान बारे बाबा नानक दा अफगानिस जातरा जड़ी हो दी डॉक्यमेंटरी सीरी दखाई जाएगे ते डॉक्यमेंटरी बनान वाले उन्हें वतनी जड़ी विरंदर कोर होंगे ते यंग स्कॉलर जामियत हों अर्पीत कोर उन्हों इंट्रिव्यू करेगी तो बेंटी है कि तुसी मेय अठ दो जड़ते हैं इसी हाल विच पंच जो जड़ते हो तो बड़ी मिरवानी होगी बाकी तो अबनी तर्वाद करता है ते खासकर तर्वाद करता है मैं दिली इस दे दे अपका ते विद्यार केंदे जिन्हा कारण जड़ा दोबारा जड़ा है सैथ सदन अपनी पहली वस्ता बेचा गया तर्वाद